जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, शुक्र ग्रह हमारे सुखों के स्वामी ग्रह हैं, वैवाहिक जीवन के, जीवन साथी के, ऐशो आराम के, इन सभी चीज़ों के कारक ग्रह शुक्रदेव माने जाते हैं। और शुक्र के, शुक्रदेव का जो प्रभाव होता है वो जातक के समस्त सुखों पर होता है। जो हमारे जीवन से जुड़े जितने भी सुख होते हैं, जो हम भोगते हैं, जो ऐश्वर्य होते हैं, उन सभी के स्वामी ये माने जाते हैं। अब 23 अक्टूबर को शुक्र राशि परिवर्तित करने वाले हैं। 23 अक्टूबर सुबह दस बजकर चौंतीस मिनट पर बुध की राशि कन्या राशि में ये प्रवेश करेंगे और अगले 25 दिनों तक इसी राशि में बैठने वाले हैं। शुक्र का गोचर ज्योतिष की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि जो हमारी ज़िंदगी में सुख प्रदान करता है उसका गोचर बहुत महत्वपूर्ण है। जो हमारे दाम्पत्य जीवन को, प्रेम जीवन पर असर डालता है, उसका गोचर बहुत महत्वपूर्ण है। तो अब जो ये शुक्र 25 दिनों के लिए अपना राशि बदलने वाले हैं, तो इसका प्रभाव तुला राशि के लोगों के लिए कैसा होगा? तुला राशि के स्वामी ग्रह भी शुक्रदेव हैं, तो उनके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये शुक्र का राशि परिवर्तन। तो इस वीडियो में हम तुला राशि के बारे में जानेंगे कि 23 अक्टूबर से आने वाला समय 17 नवंबर तक का तुला राशि के लोगों के लिए उनकी राशि का स्वामी उनके लिए क्या खास लेकर आया है। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों, तुला राशि के स्वामी ग्रह शुक्रदेव ही हैं और आपके प्रथम भाव के साथ साथ अष्टम भाव के स्वामी भी हैं। शुक्रदेव कन्या राशि में गोचर कर रहे हैं, जो आपका द्वादश भाव है, बारहवां भाव है। तो यहाँ इस द्वादश भाव को व्यय का भाव भी कहा जाता है और विदेश का, मोक्ष का और खर्चे का, हानि का, इनका भाव भी कहा जाता है। ये जो गोचर होगा आपके लिए कुछ मायनों में तो बहुत ही लाभदायक रहने वाला है और कुछ चीज़ों में आपके लिए थोड़ी सावधानियां भी रखनी होंगी। सबसे पहले जानेंगे जिन चीज़ों में आपके लिए लाभदायक रहने वाला है। कार्यक्षेत्र से जुड़ी बातें जानें तो विदेशी स्रोतों से, विदेशी व्यापार से, विदेशी नौकरी से, विदेशी कंपनी से अच्छे लाभ मिलेंगे। अगर इन चीज़ों से जुड़े हैं, मल्टीनेशनल कंपनी से जुड़े हैं, बहुत अच्छे योग बनेंगे आपके लिए लाभ प्राप्ति के, बोनस के, कार्यक्षेत्र में वृद्धि के। साथ ही ये गोचर व्यापारियों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करते हैं उनके लिए। शुक्रदेव की जो ये द्वादश भाव की स्थिति है, आपके मन में अपनी योग्यता को लेकर कई प्रकार की दुविधाएं उत्पन्न कर सकती है। कोई संदेह आपके अंदर आ सकता है जिससे आप थोड़े से असहज हो सकते हैं और इस असहजता में आप बहुत से अच्छे अवसरों को गंवा सकते हैं। इसलिए इस चीज़ पर आपको ध्यान देना होगा कि अपनी योग्यता पर भरोसा रखना है, अपनी योग्यता को कम नहीं आंकना है। जितना आप सोचते हैं उससे अधिक योग्य हैं आप हैं। तो हर कार्य को सफलतापूर्वक करें, कॉन्फिडेंस के साथ करें।
ये जो 25 दिनों की समयावधि होगी, ये समय आपके शान शौकत भरा जीवन जीने के लिए बहुत शुभ है। इस दौरान आपके दोस्तों का सपोर्ट मिलेगा, करीबियों का सपोर्ट मिलेगा, उनके सहयोग से कोई अच्छा लाभ कमा सकते हैं। हालांकि खर्चे आपके होंगे इस दौरान, खर्चों में वृद्धि देखी जा सकती है। ये खर्चे घर परिवार के कुछ कार्यक्रमों के लिए हो सकते हैं, त्योहारों का सीजन है, इन त्योहारों की वजह से हो सकते हैं, तो इसे खर्चा, ये जो खर्चे हैं थोड़े भारी पड़ सकते हैं, लेकिन इनकम भी आपकी ज़रूर बढ़ेगी। इस दौरान आप अपने साथी के साथ थोड़ा सा बाउंडेशन, बॉन्डिंग बनाकर आप चलें। ये जो समय होगा भौतिक सुख सुविधाओं के लाभ का भी समय होगा, भौतिक सुख सुविधाओं की भी प्राप्ति होगी। व्यापारियों को तो लाभ होना ही होना है इस दौरान। दुकानदारी करने वाले लोगों के लिए बहुत अच्छे लाभ के योग हैं। विदेश यात्रा का भी योग बना हुआ है इस गोचर के दौरान। कामकाज के सिलसिले में भी हुई यात्रा हो सकती है, विदेश यात्रा का योग है, लंबी दूरी की यात्राओं का योग है। और इस दौरान लंबी दूरी की जो यात्राएं अगर आप करते हैं तो इन यात्राओं में आपको थोड़ा सा सावधानी ज़रूर रखनी होगी। अपने सामान की सुरक्षा स्वयं आपको करनी होगी। आपकी राशि के स्वामी भी हैं, तो इस समय शुक्र जो हैं वो रचनात्मक चीज़ों के लिए, कलात्मक चीज़ों से जो जुड़े हुए लोग हैं उनके लिए बहुत अच्छा योग बनाएंगे। उन चीज़ों को आगे बढ़ने के कई मौके मिलेंगे, अपनी योग्यता को साबित करने के लिए कई मौके आपको मिलेंगे। लेकिन कुछ सावधानियां भी आपको रखनी होंगी। आपके जो निजी विचार होंगे वो आपके रिश्तों में कुछ विवाद उत्पन्न कर सकते हैं। इसीलिए एक तो ऐसा कुछ भी करने से बचें जिससे प्रियतम नाराज हो या उनको किसी बात का बुरा लगे। जो बुरी लगने वाली बातें हैं ऐसी बातों को आप ना ही दोहराएं तो अच्छा रहेगा, वरना कुछ ना कुछ विवाद की स्थितियां बनती हुई दिखाई दे सकती हैं। हालांकि प्रेम जीवन अच्छा रहेगा, प्रेम जीवन में सफलता मिलेगी आपको, प्रेमी संग रोमांटिक पल बिताते नजर आएंगे आप। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कुछ ऐसी बातें हो सकती हैं जो ना चाहते हुए भी हो जाती हैं और बातें बुरी लग जाती हैं, तो उन चीज़ों को थोड़ा सा अवॉइड करके चलें। एक अपने स्वास्थ्य का आपको इस गोचर के दौरान ध्यान रखना होगा। सेहत के लिहाज से ये समय जो है 25 दिन का, ये थोड़ा सा परेशान कर सकता है। नेत्र संबंधित कुछ परेशानियां हो सकती हैं, पेट के संबंधित कुछ परेशानियां हो सकती हैं, जिससे एक तो खाने पाने पर, खान पीने पर ध्यान देना होगा, पौष्टिक आहार लेना होगा। दूसरा, आंखों पर ज़्यादा जोर डालने से बचना होगा ताकि आप अपनी सेहत को दुरुस्त रख सकें, अपनी सेहत को आप तंदुरुस्त रख सकें। लेकिन आपके दोस्त तो बड़े काम आ-, काम आने वाले हैं इन दिनों में। आपके मित्र की मदद से कुछ काम आप इस समय बनाने वाले हैं। विद्यार्थियों की अगर इस समय अवधि की बात की जाए तो जो विद्यार्थी हायर एजुकेशन से जुड़े हैं उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा योग रहेगा।
जो ऐसे चीज़ों से, जो कलात्मक चीज़ों से, मीडिया के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, किसी संगीत से, थिएटर से, ऐसी चीज़ों से जुड़े हुए हैं, उनके लिए ये शुक्र का गोचर बहुत लाभदायक रहेगा। जीवन में आगे बढ़ने के लिए कई मौके मिलेंगे, कुछ नए लोगों से मिलने का मौका आपको मिलेगा और इस दौरान आपको सतर्क रहना होगा क्योंकि कोई भी अवसर आपके हाथ से निकलना नहीं चाहिए। अगर इस समय आपके हाथ से अवसर निकल गया तो बड़ी मुश्किल से लगता है। ये ऐसा समय होगा जो आपको कई मौके दिलाएगा, जिनका अगर आप लाभ उठाते हैं तो बेहद अच्छा रहेगा। इस गोचर काल की अवधि में बस आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, अपनी योग्यता पर भरोसा रखना है, अपनी योग्यता को कम नहीं आंकना है। जब आप अपनी योग्यता पर भरोसा रखते हुए कार्य को करेंगे तो हर कार्य को आप पूरा कर पाएंगे, वरना मौकों को गंवा सकते हैं। अगर संकोच करेंगे काम में आगे बढ़ने में, पहल करने में, आगे बढ़कर अपने काम पर जोर जमाने में, अगर इन चीज़ों में आपने शर्म की, इन चीज़ों में आप पीछे हटे तो आप कई मौकों को गंवा सकते हैं। इसलिए इन 25 दिनों में आपको इन चीज़ों की तरफ तो बिल्कुल ध्यान रखना होगा। सकारात्मक ऊर्जा आपके अंदर रहेगी, बस कॉन्फिडेंस पर ध्यान रखें, अपने ऊपर विश्वास रखें। कोई ऐसा धन भी आपको इस दौरान मिल सकता है जो काफ़ी दिनों से आपका कहीं पर अटका हुआ था या कहीं फंसा हुआ था, उसके लिए भी ट्राई करें, उसके लिए भी बहुत अच्छे संबंध रहेंगे, बड़े अच्छे योग बनेंगे आपके लिए उस धन को पाने के लिए। इस शुक्र के उपाय आपके लिए बहुत लाभदायक रहेंगे क्योंकि एक तो ये आपकी राशि के स्वामी हैं और प्रथम भाव के स्वामी भी हैं, अष्टम भाव के स्वामी भी हैं। तो इस दौरान शुक्र के उपाय आप ज़रूर करें। इसके लिए आप अष्टलक्ष्मी स्तोत्र का पाठ करें जो आपके लिए बेहद शुभ रहेगा और ये उपाय आपके लिए बेहद कारगर साबित होंगे। अष्टलक्ष्मी स्तोत्र करना प्रत्येक शुक्रवार के दिन बहुत लाभदायक रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।